सास्रीका नमस्कार ते आदा मैं हां हर जिनको और मांगर ते तुसी देखर इंडोस टीवी स्वागता जी सारें दा बुलिटन दी शुरुआत कर देयां जी ते विचारांगे पकिस्तान दे मुद्धे ते नमुद्ध्या ते विचार चार चाकान लगी साड़ना लाहॉर इं कि इसलामबाद कटल करके तागया सी ते बीडियो वाइरल हो सी उस दे विच्छ नूर मुकद्धम देनाल जबरदस्ती होंदी दखाय दे रही है सो मुल्जम पुलिस दी गर्फ दे वेच सी अदालत दे वेच उनोंने की बयान पेश कीते ने ते अदालत ने की फैसला सुनाया, की सचाई सामणे आया तो अड़े तो जड़ना चाहांगे जी बίencie बलकुल इसलामाबाद दी अदालत दे वेचे है कल जदो हाइरिंग जदो जदो जरा की पहँती गई ते उदे वेचे अदालत ने एक पच्चीस क्वेश्चन दामा या किस सवालनामा मुल्जम दुटा सी ते मुल्जम दे वकील ने फिल करके अदालत चे पेश कीता ते उस सवाल नामे दे वेचे ए मौकफ दिता है गा वकील ने उस मुल्जम दे वकील ने जिना मुल्खा ने उनने ए मौकफ दिता है गा कि जनाब मुल्जिम दे उस विले मुल्जिम नशा दे वेच सी ओ भिहोश सी जो भोश चाया थे लड़की दा कतल हो गया सी उनने ए बियान जारी की था कि लड़की ने जबर दस्ती उस लड़के दे कर दे वेचे ड्रग पार्टी रखी उस ड्रग पार्टी ते वेचे सारी रात नशा चलदा रहा थे उस लड़का भी भी होश हो गया तो मुल्जिम जो दो होश चाया थे मुल्जिम ने किया कि मैं मैं जो होश चाया थे मैं वेखिया मिनू कुर्सी नाल बने आ गया है इस ब्दोवाजारं बाद दोने आ प्न वाक्या जेडारा नशा उज्टा, अजो ही तो इसे जड़ार ने उShakar किता हों रेपो तो उस तोबाद गल्ब हाद हो टार गई उताए तो वह अनू इcky मुझ कर देघा एगई एक तेज़दार आले बिनाल उन्हों कतल किता गया और लड़की जड़ी आगी है और पाकिस्तान दे साबिक सफीर शोकत मुकदम दी बेटी आगी है एड़ी वड़ी ऑथारटी हून दे बावजूद हून तक इंसाफ ना मिलना छे मिने गुजरन दो बावजूद इंसाफ न अदालत नो जड़े एविडेंस जटे इड़े सबूत दे और जो एक साफ जाहिर आगा तो सोशल मीडिया ज़े तकरीबन 100% लोगा तब यह मौकिफ हैगा कि जदो हर चीज रोशन दिन दी तरह साफ नजर आ रही है फिर तुसी मुल्जम नो क्यों नहीं सजा दे रहे जो जो फ्रासी क्यूट की तर गया उननो जड़े उस करबे वेचे माली है गासी स्क्योर्टी गार्ड है गासी जो तो नो पुछे आगा सी सीटी वी फूटीज दखाया गया किस तरह दोड़के गेड तक जांदी पर यह लड़की तो स्क्योर्टी गार्ड उनो रोक देंदा पर पंहां तर्य वहां बार नहीं दाओर नो बार ने जान दीटा जारहे हैं तो पूरी दिटीज नो लड़की बड़ी माफिया मंग दीरी रही सीटी वी फूटीज भी देख्या गया सीसी टीवी फूटीज जड़ी यह और फ्रांसी लिपोर्ट देवेचे ऊईज हो भी स जिदों जरा किती गई जिदों उननों पुछ परतीर कीती गई ते लड़के दा वालत ते वालत भी उस टेम कार्च मजूद है कैसी उननने भी हेल्प आउड किती उस लड़के दी कि बार नहीं जान देना है गा जाने कि एक एक ते तस्वीर दा एक रुखते है गा दूसरा कि बजाए इस सीस्तियों मनन दे अपना बयान जड़ा है गाओ वीडियो चे साफ नजर आंदे बावजूद भी अपने बयान तो एक तो पूरा मुकर गया दूसरा उनने ड्रामा किता है पागल होंदा के जेनी तोरते में ठीक नहीं एगा उस वाद मेडिकल लीफ चाल दि टेस्ट लेया गया तो टेस्ट मुलजम जाहर जाफर द नाल जो नेच हो गया तो उन्ह दो एम भुवख जाहर किता कि उस लड़की दा मेरेनाल फीजिक रिलेशन पेले भी मजूद ते वहीं रिजामंदी देनाल ही मजूद सी जबके उस देन ने मतादिकल रिपोर्ट दो अउस्देन उदिनल जबरदस्ती किती गी और स्थेन उदिनल जबरदस्ती रेब करके उस तो बाद उनु कतल किता गया हून अदालत ने डाएगा 15 जनवरी तक जड़ी कारवाय आगी 15 जनवरी तक रोग दिती पंडरा जनवरी नू बजली दाला भी थक्री तक आखरी दिलायल पेश किती यहाने दोना वकील तक्री दाल आ जाएगा दानमांतरी इमरान खान ने जी कर्जास चुकॉन लई कौमांतरी मंदरा फंड कोल स्टेट बैंक आफ पाकिस्तान नो गिर्बी रखिया है पीडियेम दे परमुख मौलाना फजलुक रह्मान ने इस दी निंदा किती है जी पीडियेम दे जड़े रहनुमा है गया पीडियेम दे जड़े एस्टेम करता दरता ने पीडियेम दे सरबरा मौलाना फजलुरुर्मान ने गुजिशता देने एक जलसे दे वेच दावा किता है गा कि पाकिस्तान हकूमत जड़ी आगी है उस्केट बेंक नूँ आई-ं-एफ दे कोल दे रही है स्केट बेंग नूँ आई-ं-एफ दे गिर्वी रखा रही है तो उन्हा ने दावा की था कि तो ने थे थे निस तो रहा के तक स्टेट बेंग ने हकूमत ने एक को रुपेदा दी कर्ज नहीं देता है गा हकूमत ने जिन्ना में कर्ज लिया है गा ओ आई-म-फ को लिया है गा हूँ अपनी सरपरस्ती चोक लिया है यानि कि एक कंफर्म है कि जड़ी आई-म जड़ा स्टेट बैंक है गा ओ हूँ इम्रान खान साथ नो जवाब दे नही होएगा आई-म-फ किया पॉलिसियां दे मताबिक स्टेट बैंक चलेगा दावा किता गया है मौनाना फजल रिमान वल्लों ते उस तो अलावा आपोजिशन दे बाकी जने में इम्रान भी आगे ने बहुत जड़ा तनकीद की आगी है कि साड़ी मौशी पॉलिसियां पाकिस्तान दे ग्रोथ रेट आगा सी इस हकूमत आन तो पहले उचे फीसद रूं क्रॉस कर गया थी लेकिन जो दो दी एक गवर्मेंट आई गया थे और ग्रोथ रेट आगा और वन पॉइंट सम्धिंग देड़ा उस तो भी नीचे आगया ते इस तो बाद मौना फजल अजर्मान ने जिटी इस तो इलावा गल कीती है गिया और गल बिलकुल बजाए और गल जड़ी अगिया ओ बिलकुल सच्ते मबनी है कि उनने क्या कि महंगाई ती एक नया तुफान आएगा महंगाई ता तुफान दो ही आगया सी जो लास्ट टाइम आएम एफ को साल्च दो दफा कर्ज दी शकल दे पेचे असी उनना को बहुत वड़ी अमाउंट लेगा इसी कि कुछ दो आएम एफ कर्ज देंदा हैगा और ना सिर्फ उस कर्ज नों इंस्टाल्मेंट देनाल या सूद देनाल वापस लेंदा हैगा बल्कि ऑ पाकिस्तान दे जिनने मी या किसे नेड़े फेड़े पाकिस्तान दे वेचे एश्यादे गया है और नेज़ु दो आफसे दि शराय इनी जाल्मेंट क्या ने ऑब बहुत ज्यादा वड़ाइदी वच्छ दो आइएफ कर्ज लेया जन्दा है वूदिए वीजली दे बिजली दे लिजली बल्च देंडे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज यागी है पाकिस्तान फेपल्स पार्टी यागी है उस तो बाद जिनियां में काईदे हजब इखतलाफ दे शबाज शरीफ साब ने कड़ी तनकीद की ती यागी है कि हकुमत इड़ी मौशी पुलीस यागी है ये वो सिफर ने हून अगर स्टेट बेंक डिरेक्ट जवाब दे हो जन्दा है आईये में अपनू ते फिसाड़े पले की रहा जाना है गाए तो इसलिए जड़ा अपोजिशन ने एक इहतजाज दा भी लान कीता है गाए वी ऑस्टेलिया दन्वाद